कहते हैं उपर वाला बहुत ही कम लोगों को सुरीली अवास से नवासता है और ऐसी ही तीन बंदिया यानि कि जुगल बंदिया हमारे साथ है बात करते हैं उनसे प्रीती, रेश्मा और शालू सबसे पहले तो जुगल बंदिया क्यों? जुगल बंदियां तीन अलग स्टाइल्स में गाने वाली लड़कियां बहुत डिफ्रेंट स्टाइल स्टीनों के जब साथ मिलके गाती हैं तो वो जुगल बंदियां कहलाती है तो तो आप से जानना चाहेंगे आपका जो बैक्ग्राउंड है वो म्यूजिकल नहीं है बिल् सब साथ में हैं शालू आप बताइए आपका सफर पूरा सफर कैसा रहा यह पूरा सफर बहुत ही मज़ेदार था जब पहले तो हम लोग जैसे जानते नहीं थे बट मेरे फादर के थ्रू आयनू प्रीति एन रिश्मा तो मुझे बहुत ही इनका नेचर बहुत अच्छा ल पसंद करते हैं इसलिए हम इसको गुरूप को हम बहुत आगे तक लेकर जाएंगे और इसी कारण से यही रीजन है अगर बैंड गुरूप की बात की जाए तो किस तरीके से यह concept दिमाग में आया जब पहली बार एक दूसर से मिले तो क्या दिमाग में आया किस तरीके का concept जुगल बंदियां किस तरीके से पूरा concept दिमाग म्यूजिकल बैक्ग्राउंड से अटलीस चालू और मैं तो हैं और मेरे घर में भी हमेशा से म्यूजिक राया और बीन परफॉर्मिंग पहले भी बट ब्रेक आया उसके बाद मन था कि वापस सिंगिंग में जाना है तो क् कुछ अलग करें हमारे मेन्टोर मिस्टर पर्म जीत सिंग्ग जो हमारे मैनेजर भी है उनको मैंने पूछा कि बहुत मने कुछ अलग करने का वापस म्यूजिक में जाने का तो उन्होंने का क्या से तो मैंने सुचा की ऐसो तो आपकी नजरों ने समझा प्यार के काबिल मुझे आपकी नजरों ने समझा आपकी जुगल बन दिया स्टाइल में तीनों एक साथ एक अच्छा सगा आपको बहुत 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 काम्यादी दे बहुत सक्सस दे आपके बैंगे कैमरा परसन अंगित सिंग के साथ दीप करन जोहान मुंसप टीवी दिरली